मेरी इस कविता का शीर्षक है संगतकार। संगतकार जो बड़े गायक हैं उनके साथ आमतौर पर संगतकार होते हैं, जो उनके शिष्य होते हैं या दूर के संबंधी होते हैं, और वो स्थायी में बीच-बीच में ताने लगाने में, उस्ताद का, बड़े गायक का साथ देने में अपनी आवाज़ का इस्तेमाल करते हैं। आ, ये कविता ऐसे संगतकारों के बारे में है, एक नगण्य लोगों के बारे में जिनकी कोई गिनती नहीं होती, जो महत्वपूर्ण नहीं माने जाते। ऐसे हाशिए के लोग, इस तरह के लोग जो दबे हुए हैं, निम्न वर्गीय हैं और जिनकी हैसियत कोई स्टार की हैसियत नहीं है। ये, ये, ये कविता ऐसे लोगों के बारे में कुछ बतलाती है। इस कविता में संगीत की शब्दावली का काफ़ी इस्तेमाल है, लेकिन हम इसे संगीत से बाहर भी ले जा सकते हैं जीवन में, और जीवन में हम संगतकारों के नए-नए रूप भी देख सकते हैं। तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि इसे संगीत के दायरे में रखकर ही पढ़ा या सुना जाए, इसे संगीत से बाहर ले जाकर भी इस, इस कविता को समझा जा सकता है। तो संगतकार मुख्य गायक के चट्टान जैसे भारी स्वर का साथ देती वह आवाज़ सुंदर, कमज़ोर और कांपती हुई थी। वह मुख्य गायक का छोटा भाई है या उसका शिष्य, या पैदल चलकर सीखने आने वाला दूर का कोई रिश्तेदार। मुख्य गायक की गरज में वह अपनी गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से। गायक जब अंतरे की जटिल तानों के जंगल में खो चुका होता है या अपने ही सरगम को लांघ कर भटकता हुआ चला जाता है एक अनहद में, तब संगतकार ही स्थायी को संभाले रहता है, जैसे समेटता हो मुख्य गायक का पीछे छूटा हुआ सामान, जैसे उसे याद दिलाता हो उसका बचपन जब वह नौसिखिया था। तार सप्तक में जब बैठने लगता है उसका गला, प्रेरणा साथ छोड़ती हुई, उत्साह अस्त होता हुआ, आवाज़ से राख जैसा कुछ गिरता हुआ, तभी मुख्य गायक को ढाढ़स बंधाता कहीं से चला आता है संगतकार का स्वर। कभी-कभी वो यूँ ही दे देता है उसका साथ, यह बताने के लिए कि वह अकेला नहीं है और यह कि फिर से गाया जा सकता है गाया जा चुका राग, और उसकी आवाज़ में जो एक हिचक साफ सुनाई देती है या अपने स्वर को ऊंचा न उठाने की जो कोशिश है, उसे विफलता नहीं, उसकी मनुष्यता समझा जाना चाहिए।